जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज के इस video में हम आपको जो बताएंगे वह है सम संख्या और साथ ही विषम संख्या। तो हालांकि यह जो टॉपिक है बहुत ही खास नहीं है, छोटा टॉपिक है, तो आप भी यहाँ पर समझ सकते हैं। तो बेसिकली मेरे प्यारे साथी हैं जो कि यहाँ पर कमेंट किए हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कमेंट में आप देख सकते हैं। स्नेहा कुशवाहा जी ने मतलब कहे हैं कि भाई सम और विषम के सम और विषम संख्या के बारे में बता दीजिए। तो मैं इनका ही कमेंट लेकर के आ गया हूँ और मैं आपको जो यहाँ पर समझाऊंगा बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा, ठीक है। तो अगर आपको सम और विषम इस video से समझ ना आएगी तो video के नीचे कुछ भी लिख दीजिएगा, ठीक है। और हाँ, समझना और ना समझना तो सिर्फ आपके ऊपर ही निर्भर करता है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने क्या लिख रखा है, सम संख्या, यानी अगर इंग्लिश में बात करें तो इसका होता है even number, ठीक है। तो सम संख्या हम किसे कहते हैं, क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं? तो सबका मतलब एक ही होता है, बस आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा जो लिखा हुआ है कुछ इस प्रकार की है कि वे सभी संख्या, वे सभी संख्या जो दो से पूरा पूरा विभाजित हो जाए, यानी दो से जिसमें पूरा पूरा भाग लग जाता हो, तो वही तो आपका होता है सम संख्या। समझें नहीं समझें, कहने का मतलब यह है ना कि कोई भी संख्या ले लीजिए, अगर उसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाता हो ना, दो से पूरा पूरा डिवाइड हो जाता हो ना, तो वही तो है आपका even number, यानी बात करें तो सम संख्या। ओके, अगर आप इसको समझना चाहते हैं तो अगर लाइक एग्जांपल मैं लेता हूं, आप समझने का प्रयास कीजिएगा। और हाँ गाइस, सम संख्या को पहचानने के लिए ना आप यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई भी संख्या के अंत में आपको जीरो दिखे, दो दिखे, चार दिखे, छः दिखे या आठ दिखे, इनमें से कोई भी संख्या अगर आपको लास्ट में या अंतिम में आपको दिखता है कोई भी संख्या पर, तो समझ लीजिए कि वह जो संख्या है ना सम संख्या। तो सम संख्या का उदाहरण हम लेते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ पर बताने का प्रयास कर रहा हूँ। इसको साइज अब छोटा करते हैं और पेन की कॉलर भी हम लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर अठारह ले रखा है, ठीक है। अब हम कैसे पता करेंगे कि अठारह यह सम संख्या है या विषम संख्या है? तो मैंने आपको क्या बता रखा है कि जिसके अंत में ये सब संख्या हो, तो देखिए क्या यहाँ पर जो जो संख्या यहाँ पर दिए हुए हैं यहाँ पर हैं, जी हाँ है, यानी आठ यहाँ पर है, तो यानी यह जो संख्या है वो क्या है, सम संख्या। तो चलिए इसको हम काट कूट कर देखते हैं कि आखिर यह सम संख्या है कि ना, ठीक है। यानी दो से पूरा पूरा भाग इसमें लग रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले इसमें दो से भाग लगाएंगे, तो दो से भाग लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो नवा यहाँ पर अठारह हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको पूरा ही पूरा क्या कर दिया, काट ही दिया, यानी इसमें शेष बचा ही नहीं, कुछ बचता ही नहीं है, ठीक है। तो यह क्या है, तो यहाँ पर यह आपको कहलाएगा सम संख्या। बस सम संख्या आ गई तो विषम संख्या भी ज़्यादा कुछ नहीं है। तो सम संख्या आई कि नहीं आई, चलिए अब समझते हैं और इसे रिलेटेड आप और भी उदाहरण ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सम संख्या समझ सकते हैं और आगे चलिए समझाते हैं आपको कि विषम संख्या अब होता क्या है।
तो विषम संख्या यहाँ पर लिखा हुआ है और साथ ही मैंने लिख क्या रखा है, आप देख सकते हैं इंग्लिश में होता है odd number, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से यहाँ पर लिखा हुआ है परिभाषा कि वे सभी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग ना लगता हो तो उसको ही हम कहते हैं विषम संख्या, ठीक है। और विषम संख्या को पहचानने के लिए यहाँ पर मैंने शॉर्ट ट्रिक भी लिख दिया है। क्या लिख दिया है कि जिसके अंत में एक होगा, तीन होगा, पाँच होगा, सात होगा और ने होगा, तो ये सब कोई भी संख्या के अंत में होंगे तो वे जो संख्या होंगे ना आपको विषम संख्या होंगे, ठीक है। तो विषम संख्या में बस कुछ नहीं है, जिसमें दो से पूरा पूरा भाग न लगता हो तो वही आपको क्या कहलाता है, विषम संख्या आपको कहलाता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, यानी आप एग्जाम्पल समझेंगे तो जैसे मैंने ले लिया इक्कीस, इक्कीस को आप क्या देखकर बता सकते हैं कि यह सम है या विषम? जी हम देखकर बता सकते हैं कि यह विषम है या सम है। तो मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, एक तीन पाँच सात नौ, तो यहाँ पर लिखा हुआ है लास्ट में एक भी है, ठीक है। तो क्या इसके अंतिम में एक है, एक है, यानी यह जो संख्या क्या है, विषम संख्या, ठीक है। यानी दो से यह पूरा पूरा नहीं कटेगा, यानी भाग इसमें लगाए ना दो से तो यह पूरा पूरा नहीं कटेगा, ठीक है। जैसे मैं लगा रहा हूँ तो दो से मैं यहाँ पर लगाया तो क्या ये दो से पूरा पूरा कट जाएगा? आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैंने लगाया तो यहाँ पर कट रहा नहीं, एक शेष यहाँ पर बच चुका। तो गाइस ये क्या है, यह जो संख्या है ये आपको क्या है, विषम संख्या है। तो क्या आपको ये बात समझ आई कि नहीं आई, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक और नए video के साथ। अगर आपको ये video पसंद आई हो, और हाँ गाइज मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा सा भी कुछ सीखते हैं ना, तो यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल को चाहिए सपोर्ट, ठीक है। तो मिलते हैं एक और नए video के साथ, तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें। बाय बाय, टेक केयर और बेस्ट ऑफ लक।